हेलो गाईज, वेलकम बैक टू नैस्टी आईज गेमिंग और मैं आप सब के लिए एक गुट न्यूस और एक बैड न्यूस लेके आया हूँ इस वीडियो में मैं कुछ लीक्स और रूमर्स के बारे में बताऊंगा और लेटेस्ट रूमर्स के हिसाब से कोड वरॉनिका रिमेक अभी डेवलप्मेंट में है तो इसी के बारे में मैं कुछ मेजर डेटेल्स आप सब से शेयर करूँगा तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना तो चलिए लेट स्टार्ट द वीडियो तो सबसे पहले मैं उस न्यूस के बारे में बात करूँगा जो दावा करता है कि कोड वरॉनिका रिमेक करेंटली डेवलप्मेंट में है इंडस्ट्री के फेमस लिकर डस गॉलम ने ये क्लेम किया है कि रेसिडेंट इविल कोड वरॉनिका रिमेक and Resident Evil Zero remake currently development phase में है आप सब देख सकते हैं मैंने Dusk Gollum का वो tweet भी screen पे शेयर किया है and guys Dusk Gollum industry का सबसे famous leaker है and past में इसने कई सारे Resident Evil project से related news leak किये थे जो accurate निकले तो yes, it's a good news for the Resident Evil community finally हम सब की request Capcom ने सुन ली and वो हमें Code Veronica remake देने वाले हैं तो ये तो good news था आप चलिए बात करते हैं bad news के बारे में तो guys Dusk Gollum ने ये भी tweet किया था कि Resident Evil 9 डिले होने वाला है and Resident Evil 9 हमें या तो 2025 end या 26 end में मिलेगा तो ये देख के मैं तो खुश नहीं था पर मैं फिर भी सोचा यार कि अगर Capcom टाइम देना चाहती है and हमें एक top notch Resident Evil game देना चाहती है तो चलेगा यार क्योंकि fans qualities से compromise नहीं करेंगे तो guys ये तो था Resident Evil Code Veronica remake and Resident Evil 9 के बारे में तो अब मैं आप लोगों से share करूँगा कुछ news Resident Evil 1 remake and Resident Evil 5 remake से related तो guys Dusk Gollum के हिसाब से Resident Evil 1 remake के बारे में जो news leak हुआ था वो fake है उसके हिसाब से Resident Evil 1 remake कभी development में नहीं है and guys रहा सवाल Resident Evil 5 remake के बारे में तो Dusk Gollum के हिसाब से Resident Evil 5 remake तो भी development start भी नहीं हुआ है and ये guys थोड़ा सा weird है क्योंकि separate ways DLC के end में जो हमें cutscene देखने को मिला उसके हिसाब से वो clear हो गया था कि Capcom का next project Resident Evil 5 remake होने वाला है and अगर आप Dusk Gollum का वो tweet देखें तो उसमें mention है कि Resident Evil 5 remake कभी development में नहीं है तो ये news थोड़ा सा clear नहीं है मेरे हिसाब से तो चलिए ये तो था Resident Evil 5 remake से related इसके बारे में आप क्या सोचते हैं अपने opinions comment section पर share करिएगा तो guys आज के लिए सुर्फ इतना ही अगर ये video आपको पसंद आया हो तो video को like कीजिए channel को subscribe कीजिए and जुड़े रहिए nasty ice gaming के साथ peace